जय हिंद दोस्तों, all INDIAN JOBS में आपका स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं मानव शरीर यानी Human Body के बारे में बात करने वाले हैं। इसमें हम 50 क्वेश्चन आपके लिए आए हैं जो बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, जो हर एक एग्जाम में आपसे पूछे जा सकते हैं। आप क्वेश्चन देखिए, आपको दम एक्यूरेट मैं बोलूँगा कि हर एक एग्जाम में आप क्वेश्चन ये पूछे जा सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तभी लाइक करिए, नहीं तो छोड़ दीजिए। अच्छा लगे तो शेयर जरूर करिएगा और ऐसे ही वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन भी दबा दे, जिससे हर अपडेट सबसे पहले आप तक हम पहुंचा सकें। अगर आपको कोई भी जॉब का अपडेट चाहिए तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएँ, उसका अपडेट हम जल्दी आपको नया वीडियो में प्रोवाइड करेंगे। चलिए फ्रेंड, बिना देरी किए ले चलते हैं जॉब इसकी पूरी वीडियो की ओर। अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड, बिना देरी किए चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन क्या कर रहे हैं, मनुष्य के शरीर में हड्डियों की कुल कितनी संख्या होती है? 206। मानव शरीर के सामान्य तापमान कितना होता है? आपको डिग्री में आपको 37 डिग्री सेल्सियस होता है और फ़ारेनहाइट में आपका 38.9 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। ठीक है, अब बात करते हैं तीसरे नंबर क्वेश्चन की ओर। मनुष्य के, मनुष्य का हृदय होता है वो चार कोष्ठीय में बताए, चार भागों में बट रहता है। ठीक है, उसको चार कोष्ठीय बोला जाता है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन चार नंबर की ओर। मनुष्य का हृदय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? मतलब एक मिनट में आपको कितनी बार पंपिंग करता है? वो 72 बार। हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पाँचवें नंबर की ओर। मानव शरीर के स्वस्थ मस्तिष्क का वजन कितना होता है? स्वच्छ मनुष्य में जो आपके स्वस्थ रहते हैं उनकी मनुष्य का मानव शक्ति में कितना वेट होता है उसके मस्तिष्क का? तो बात करते हैं पहले तीन सौ, तेरह सौ पचास ग्राम से चौदह सौ ग्राम के बीच रहता है। बात करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। छः नंबर, मानव खोपड़ी में कितनी हड्डियां होती है? मानव की खोपड़ी में ऊपरी हिस्से में टोटल आपको 8 हड्डियां होती हैं। चलिए बात करते हैं सात नंबर क्वेश्चन। स्वच्छ मनुष्य की सांस लेने का दर एक मिनट में आपको 16 से 17 बार होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। आठवां नंबर क्वेश्चन है, हमारे शरीर में सबसे कठोर तो तत्व है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर एनामिल है। ठीक है, नौवा नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। मानव शरीर में जल की मात्रा होती है कितने परसेंट होती है? पैंसठ से अस्सी परसेंट होती है। दसवां नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। मनुष्य के शरीर में रक्त की मात्रा होती है आपको पाँच से छः लीटर के बीच में होती है। बात करते हैं ग्यारह नंबर क्वेश्चन की ओर। मनुष्य के शरीर में भोजन का पचने का आरंभ कहाँ से होता है? प्रारंभ कहाँ से होता है? मुख से, यानी मुँह से शुरू होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, बारह नंबर की ओर। तो हम बात करते हैं बारह नंबर क्वेश्चन की ओर। मानव शरीर की ताप नियंत्रण ग्रंथि कौन सी है? हाइपोथेमिया ग्रंथि। बात करते हैं तेरह नंबर क्वेश्चन की ओर। सामान्य मनुष्य रक्तचाप कितना होता है? तो आपको रक्तचाप जो होता है एक सौ बीस बटा अस्सी एम एम होता है, जिसे हम लोग बीपी बोलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। चौदह नंबर, मानव शरीर में रक्त की मात्रा शरीर के भार से कितना परसेंट होता है? वो आपको सात परसेंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पंद्रह नंबर की ओर चलते हैं। मनुष्य के रक्त का पीएच मान कितना होता है? सात पॉइंट चार। सोलह नंबर क्वेश्चन को चलते हैं। मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? लीवर यानी यकृत। मनुष्य के शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? त्वचा। अठारह नंबर क्वेश्चन के सर्वदाता रक्त समूह कौन सा है? ओ ब्लड ग्रुप। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सर्वग्राही समूह ग्रंथि मतलब ब्लड ग्रुप कौन सा है? मतलब सब ब्लड को वो ले सकता है, वो ए बी। बात करते हैं बीस नंबर क्वेश्चन की। पचे हुए भोजन का अवशेष होता है छोटी आंत में। नेक्स्ट क्वेश्चन इक्कीस नंबर, मानव मस्तिष्क का सबसे बफ भाग कौन सा है? तो इसका राइट आंसर होगा सेरेब्रम। ठीक है, अब बाईस बात करते हैं बाईस नंबर क्वेश्चन की ओर। टीबिया नामक हड्डी कहाँ पाई जाती है? पैरों में। ठीक, चौबीस नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। मनुष्य के मूत्र का पीएच मान कितना होता है? छः। चौबीस नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। मनुष्य के शरीर में ऊतकों की का निर्माण होता है प्रोटीन से। नेक्स्ट क्वेश्चन पच्चीस नंबर की ओर चलते हैं। मनुष्य के शरीर में विटामिन ए किस अंग को संचित करता है? यकृत यानी लीवर को।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, छब्बीस नंबर। मनुष्य के दांतों और हड्डियों में होती है कैल्शियम एवं फास्फोरस, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन सत्ताईस नंबर की ओर चलते हैं। मानव शरीर में सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है? पीयूष ग्रंथि, सॉरी पिट्यूटरी ग्रंथि। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। मानव शरीर का ब्लड बैंक कहा जाता है प्लीहा को। उनतीस नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। मनुष्य के शरीर में रक्त परिवह परिभ्रमण कितने समय में होता है? मतलब पूरे शरीर में जो ब्लड हमारा है कितने सेगमेंट में चला जाता है, तो वो आपको बता दूं, आपको तेईस सेकंड में चला जाता है परिभ्रमण, उसी को बोला जाता है। हम बात करते हैं तेईस नंबर क्वेश्चन की ओर। श्वेत रक्त कणिका को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? ल्यूकोसाइट। नेक्स्ट बात करते हैं हम इकतीस नंबर क्वेश्चन की ओर। लाल रक्त कणिका को कहा जाता है एरिथ्रोसाइट। अब बात करते हैं बत्तीस नंबर क्वेश्चन की ओर। लाल रक्त कणिका का निर्माण होता है अस्थि मज्जा में। तैतीस नंबर क्वेश्चन, श्वेत रक्त कणिका का जीवन काल होता है दो से चार दिन की होती है। लाल रक्त कणिका का जीवन काल होता है बीस से एक सौ बीस दिन के बीच। पैंतीस नंबर क्वेश्चन, मानव शरीर की मांसपेशियां की कुल संख्या कितनी है? नौ तीन छः सौ उनचालीस। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिंगों का निर्धारण होता है पुरुषों के गुणसूत्रों द्वारा। अब बात करते हैं सैंतीस नंबर क्वेश्चन की ओर। मनुष्य मानव शरीर में गुणसूत्र की संख्या होती है छियालीस। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मनुष्य के शरीर में सबसे बड़ी कोशिका होती है तंत्रिका तंत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है, मनुष्य के शरीर में प्रतिदिन मूत्र बनता है 1.5 लीटर। आरएच फैक्टर के खोजकर्ता कौन थे? लेड स्टीनर एवं वीनर ने। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, लार में पाए जाने वाला एंजाइम कौन सा है? टाइलिन। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्तचाप यानी बीपी मापने का यंत्र क्या है? सिस्मोमैनोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। मनुष्य मनुष्य के शरीर में अमीनो अम्ल की संख्या होती है, अमीनो अम्ल की संख्या बीस होती है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन चौवालीस नंबर के, मानव मूत्र कितने किसके कारण दुर्गंध देता है? यूरिया के कारण। नेक्स्ट बात करते हैं, पित्त किसके द्वारा स्रावित होता है? लीवर द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, मानव रक्त को शुद्ध करता है किडनी यानी विकृत में। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं, तो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य के शरीर में सबसे बड़ी हड्डी होती है फीमर यानी जांघ में। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, मनुष्य के मनुष्य के शरीर में सबसे छोटी हड्डी सर्टिपिन सपिटीज सॉरी पीज। बात करते हैं उनचालीस नंबर क्वेश्चन की, मनुष्य के शरीर की सबसे मजबूत हड्डी जांघ की जबड़े की हड्डी होती है। तो फ्रेंड बता दूं आपको ऐसे ही क्वेश्चन चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन भी दबा दे, जिससे हर अपडेट सबसे पहले आप तक हम पहुंचा सके। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दे, नहीं तो शेयर जरूर कर दें।